Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC. Oscillation और नीट का एक question. The radius of circle, the period of revolution, initial position and sense of revolution are indicated in the figure. ये फिगर दे रखा है, इसका सेंस दे रखा है क्लॉकवाइज, टाइम पीरियड दे रखा है, एम्पलीट्यूड दे रखा है और यहाँ से स्टार्ट किया इसने। Y projection of the radius vector of rotating particle is, और ये चार चॉइस दे रखी है। देखो इस क्वेश्चन को मैं वैसे काफी वीडियो बना चुका हूँ इस ऐसे क्वेश्चनों की, फिर भी एक बार इस क्वेश्चन में नीट का क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं आपको ये, तो एक बार पूरा की कंसेप्ट बताता हूँ। इसके सारे क्वेश्चन कर सकते हो आप, ऐसे फिगर वाले जब भी क्वेश्चन आए तो आपको कैसे करने हैं, उसके लिए क्या पॉइंट है वो सुन लीजिए पहले, फिर इस क्वेश्चन को वापस करते हैं, है ना। सुनिए, अगर आपको ये नहीं देखना है तो आप स्किप करके आगे जा सकते हो, ठीक। जरा सुनिए, तो देखो दो होते हैं, एक होता है anti clockwise sense, anti clockwise sense, और एक वर्ड आएगा कभी क्लॉकवाइज सेंस। दो वर्ड आते हैं, एक बार कहेगा क्लॉकवाइज सेंस और एक बार एंटी क्लॉकवाइज। जैसे जैसे इसमें वर्ड यूज किया है उसने कि सेंस ऑफ रोटेशन दे रखा है, सेंस ऑफ revolution उसने दे रखा है, यहाँ पे गिवन है, क्लॉकवाइज दिखा होगा आपको। कभी ये एंटी क्लॉकवाइज सेंस देता है, कभी क्लॉकवाइज सेंस देता है। एक पॉइंट। दूसरा इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट ये भी है, कभी वाई प्रोजेक्शन देता है, कभी एक्स प्रोजेक्शन देता है। तो देखो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में दो केस बनते हैं, एक, एक एक्स प्रोजेक्शन, एक वाई प्रोजेक्शन। इसमें भी दो ही केस बनते हैं, एक एक्स प्रोजेक्शन और वाई प्रोजेक्शन। ठीक, जरा समझे, पहले मैं वाई प्रोजेक्शन की बात कर लेता हूं। जैसे एक फिगर से समझाऊं, छोटा सा फिगर बनाऊं, ये सॉरी ये एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है। जब वाई प्रोजेक्शन कह रहा है मतलब आपका ये एक्सट्रीम पोजीशन है, पॉजिटिव एक्सट्रीम, और ये भी ये नेगेटिव एक्सट्रीम, ये एम्पलीट्यूड लिखा है मैंने एक्सट्रीम। अब हमेशा एंटी क्लॉकवाइज सेंस में इनिशियल फेज यहां से मेजर करते हैं। इनिशियल फेज कभी भी अगर एंटी क्लॉकवाइज सेंस है तो इस जगह से मेजर करेंगे पॉजिटिव एक्स एक्सेस से। मान लो टी बराबर जीरो पर पार्टिकल यहाँ है, देखो ये वाला पार्टिकल तो सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है तो इसका तो मोशन एसएचएम नहीं है, ये तो पीरियडिक मोशन हो गया। लेकिन इसका जो फुट पर ड्रॉ करें वाई एक्सेस पर, क्योंकि वाई प्रोजेक्शन है वाई एक्सेस पर, तो वो एसएचएम करता है। तो देखो फुट पर ड्रॉ अगर वाई एक्सेस पर ड्रॉ करें इस जगह से ही, तो मीन पोजीशन पर, और ये चला ऐसे रहा है, तो आपको चेक करना है कि फुट ऑफ परपेंडिकुलर मूव किधर से किधर कर रहा है। तो देखो ये ऐसे अगर चल रहा है तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर मूव कैसे कर रहा है, मीन टू एक्सट्रीम। और जब foot of perpendicular mean to extreme चले तो साइन ओमेगा टी यूज करते हैं। तो इसमें फुट ऑफ परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, अगर आप चेक करेंगे तो इसमें फुट ऑफ परपेंडिकुलर जो मूव कर रहा है वो मीन टू एक्सट्रीम कर रहा है, मीन टू एक्सट्रीम। और foot of perpendicular mean to extreme है, इसीलिए y is equal to A sine omega t plus phi ये यूज करेंगे। और इनिशियल फेज कहाँ से मेजर करेंगे, इस वाले पॉइंट से, ये इनिशियल फेज है आपका टी बराबर जीरो पर। वाई पोजीशन कभी भी मीन टू एक्सट्रीम चले तो साइन, साइन वर्ड यूज करेंगे। दूसरा इसमें एक्स प्रोजेक्शन होता है। अब एक्स प्रोजेक्शन कह रहा है तो इसमें डायग्राम में पोजीशन चेंज हो जाएगी उसकी, ये एक्स एक्सेस है तो ये पॉजिटिव एक्सट्रीम हो गया और ये नेगेटिव एक्सट्रीम, ये एक्सट्रीम पोजीशन ही हो गई बेटा। पहले हम इसमें वाई पोजीशन में एक्सट्रीम ये रहा, मीन ये रहा, एक्सट्रीम ये रहा, ये मीन, ये एक्सट्रीम हो गया, ये मीन, अब एक्सट्रीम ये होगा, ये मीन। और एक्स प्रोजेक्शन चले एंटी क्लॉकवाइज ही रहा है, तो यहीं से इस इनिशियल फेज यहीं से मेजर करेंगे और एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है तो टी बराबर जीरो पर मान लो ये यहाँ है तो ये इनिशियल फेज हो गया। अब इसका फुट परपेंडिकुलर चेक करो, लेकिन अब फुट परपेंडिकुलर एक्स प्रोजेक्शन है ना, तो एक्स एक्सिस पे डालेंगे तो देखो फुट परपेंडिकुलर यहाँ आ गया, पार्टिकल चलेगा तो फुट परपेंडिकुलर यहाँ, फिर यहाँ, तो अब एक्सट्रीम टू मीन चल रहा है फुट परपेंडिकुलर, फुट परपेंडिकुलर जो मूव कर रहा है वो, वो एक्सट्रीम टू मीन कर रहा है, extreme to, extreme to mean position अब चल रहा है। इस सिचुएशन में एक्स प्रोजेक्शन एक्स बराबर आएगा A cos omega t plus phi, ये आएगा। ऐसे सिमिलरली अगर क्लॉकवाइज सेंस होगा तो एक बात चीज नोट कर लीजिए इसमें अच्छी तरीके से, सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर फुट ऑफ परपेंडिकुलर जो है वो मूव करता है मीन टू एक्सट्रीम तो हम इक्वेशन ये यूज करते हैं, और फुट ऑफ परपेंडिकुलर जो है मूव करता है एक्सट्रीम टू मीन तो आपका हम इक्वेशन ये यूज करते हैं। और इसमें इनिशियल फेज हम पॉजिटिव एक्सिस से मेजर करते हैं। एक क्लॉकवाइज सेंस अगर है तो इसमें भी दो ही केस हैं, वही वाई प्रोजेक्शन। आप कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हो, आप एक बार चेक कर लीजिए, देख लीजिए, समझ लीजिए, फिर ट्राई करिए। एवरी क्वेश्चन जितने भी एनसीईआरटी में दो तीन दे रखे हैं आपकी, कहीं से भी ट्राई करिए, सौ परसेंट इसे सॉल्व हो जाएगा। ठीक, वाई प्रोजेक्शन, अगर हम वाई प्रोजेक्शन की बात करें और क्लॉकवाइज सेंस है देखो ये पॉजिटिव एक्सट्रीम और ये नेगेटिव एक्सट्रीम, और इसमें इनिशियल फेज हम यहाँ से मेजर करते हैं, इस जगह, इस वाले पॉइंट से। इनिशियल फेज इस वाले में क्लॉकवाइज सेंस में इसमें मेजर करेंगे। मान लो टी बराबर जीरो पर आपका पार्टिकल इस जगह पर है, तो ये इनिशियल फेज हो गया, क्योंकि इसमें सेंस क्लॉकवाइज है। अब जरा सोचो अगर ये पॉजिटिव एक्सट्रीम है और ये नेगेटिव एक्सट्रीम है तो इसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर किधर चल रहा है? इस समय शुरुआत में फुट ऑफ परपेंडिकुलर कहाँ था? वाई प्रोजेक्शन है एक्सट्रीम पोजीशन पर। जब ये पार्टिकल यहाँ आया तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर यहाँ आया, पार्टिकल यहाँ आ गया तो फुट परपेंडिकुलर मीन पर आ गया। तो इसका जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर, वो इस समय एक्सट्रीम टू मीन कर रहा है, एक्सट्रीम टू मीन। और foot of perpendicular extreme to mean करे तो वाई बराबर ए, कभी भी एक्सट्रीम टू मीन चले तो कॉस आएगा, cos omega t plus phi. लेकिन इसमें इनिशियल फेज चेंज हो गया, इनिशियल फेज यहाँ से मेजर कर रहे हैं, इसमें इनिशियल फेज यहाँ से मेजर कर रहे थे एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, यहाँ पर क्लॉकवाइज सेंस में यहाँ से मेजर करते हैं। वाला वर्ड पॉइंट नोट करने वाला है। एक बी एक्स प्रोजेक्शन, इसमें एक्स, एक्स प्रोजेक्शन देखें, ये एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है। इनिशियल फेज यहीं से मेजर करेंगे, इसमें सेंस क्लॉकवाइज है, मान लो टी बराबर जीरो पर ये है और पार्टिकल ऐसे है, लेकिन अब ये पॉजिटिव एक्सट्रीम है और ये नेगेटिव एक्सट्रीम है, नेगेटिव, ये है एक्सट्रीम पोजीशन है, ये नेगेटिव एक्सट्रीम है आपकी। देखो फुट ऑफ परपेंडिकुलर जीरो पे था, फिर पार्टिकल लेकर इधर की तरफ आया तो foot perpendicular mean to extreme भाग रहा है। देखो आप, जब पार्टिकल ये यहाँ से आएगा तो फुट परपेंडिकुलर यहाँ आ जाएगा, पार्टिकल यहाँ आएगा तो फुट परपेंडिकुलर यहाँ आएगा, तो मीन टू एक्सट्रीम जा रहा है। Foot of perpendicular, foot of perpendicular जो मूव कर रहा है मीन टू एक्सट्रीम कर रहा है, और मीन टू एक्सट्रीम करे और प्रोजेक्शन एक्स है, इसीलिए एक्स बराबर ए मीन टू एक्सट्रीम के लिए साइन आता है, sine omega t plus phi. तो आप चेक करिए मीन टू एक्सट्रीम के लिए साइन ही लिखा है, मैंने इसमें भी मीन टू एक्सट्रीम लिखा होगा, मीन टू एक्सट्रीम साइन और एक्सट्रीम टू मीन कॉस। बस initial phase anti clockwise sense में यहाँ से और क्लॉकवाइज सेंस में यहाँ से, ये दो पॉइंट है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें। नेक्स्ट, नेक्स्ट पेज पर अब जरा देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा, सॉल्यूशन। अगर आप इस सॉल्यूशन को देखो तो पहले डायग्राम बना लो और प्रोजेक्शन वाई है आपको क्वेश्चन में गिवन है। सेंस आपको कैसा दिख रहा है, क्लॉकवाइज सेंस दिख रहा है भाई, क्लॉकवाइज सेंस है। ये देखो ये एक्स एक्सेस है, अरे इजी हो गया, खत्म हो गया क्वेश्चन। ये वाई एक्सेस है, यहाँ पे टी बराबर जीरो लिख रहा है, that means और सेंस क्लॉकवाइज है, that means initial phase जो हो गया sense clockwise, clockwise sense सेंस, और इसीलिए इनिशियल फेज यहाँ से मेजर करेंगे तो इनिशियल फेज हो गया जीरो, ये इनिशियल फेज है। और एक चेक करो कौन सा प्रोजेक्शन है, वाई प्रोजेक्शन है, इसलिए ये प्लस का ए और ये माइनस का ए, ये एक्सट्रीम पोजीशन हो गई और ये भी एक्सट्रीम हो गई। और चेक करो अगर पार्टिकल ऐसे चल रहा है तो ये इसका फुट परपेंडिकुलर की तरफ मूव कर रहा है, एक्सट्रीम टू मीन, देखो ऐसे वाई प्रोजेक्शन है ना बेटा, तो वाई प्रोजेक्शन है और पार्टिकल का जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर है, ये मूव कर रहा है extreme to mean, extreme to mean, इसीलिए इसकी इक्वेशन होगी y is equal to A cos omega t plus phi, है ना। तो y बराबर ए की वैल्यू कितने रखी है देखो थ्री मीटर, इसका जो एम्पलीट्यूड रखा है ये वाला, ये थ्री मीटर है यहाँ से यहाँ तक, तो एम्पलीट्यूड हो गया थ्री मीटर, तो ये थ्री लिख दीजिए। कॉस ओमेगा की जगह लिख सकते हो two pi upon T small T plus phi, और कैपिटल टी इसमें हमें गिवन है चार second, capital T is equal to four second given है, ये देखो ये गिवन है फोर सेकेंड। पुट कर दीजिए three cos two pi T बटे चार second plus initial phase zero, तो three cos pi T by two, ये वाई है और वाई क्योंकि एम्पलीट्यूड मीटर में है इसलिए वाई मीटर में होगा, तो इसका आंसर हो गया ये। तो कौन सा है चेक करें, ये तो है नहीं, ये भी, ये फोर है, ये थ्री है, लेकिन थ्री बाई टू ये हो गया D, D is correct answer, Y T equal to three cos pi T by two, इसका ही करेक्ट आंसर हो गया। आपको करना तो इतना है बस केवल, है ना। और मैंने आपको पूरा समझाने के लिए ये ऐसा समझाया कि एक क्वेश्चन नहीं, आप ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन देख रहे हो ओनली, सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अगर आप चेक करें, आपके पास कोई बुक हो तो एक बार उठा के जरूर चेक करें उसको, ये ऐसे कर सकते हैं, ऐसे सारे क्वेश्चन आंसर आ रहे हैं, चाहे प्लॉट करने हो चाहे कुछ भी करना हो, अगर ये है तो कर सकते हो आप। ठीक, पढ़ते रहिए एंड खुश रहिए। Thank you.